नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर आलोक और आप देख रहे हैं लीगल EXPRESS। दोस्तों, आज के इस वीडियो सेगमेंट में हम लोग negotiable instrument act को स्टार्ट कर रहे हैं। Negotiable Instrument Act का ये Lecture नंबर 1 है जिसमें हम लोग Introduction के बारे में बात करेंगे। हम लोग सैलिएंट फीचर्स देखेंगे कि Negotiable Instrument Act के फीचर्स क्या हैं। तो बहुत ही छोटे से वीडियो से हम लोग शुरू करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों, सबसे पहली बात, Negotiable Instrument Act 1881 ये एक्ट है जो जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जिसको हिंदी में परक्राम्य लिखत अधिनियम 1881 कहते हैं। पहला पॉइंट ये दिया हुआ है कि this act is applicable to whole of India. अब जो ये एक्ट बना था ये पूरे भारत पर लागू होगा, तो ऐसा कोई जगह नहीं है जहां पे ये लागू ना हो। तो 1881 से जब से इसका इनैक्टमेंट हुआ उस दिन से ये पूरे भारत पर लागू है। कब ये इनैक्ट हुआ? वो 9 December 1881 में इनैक्ट हुआ था। और कब लागू हुआ? Came into force on 1 March 1882, यानी कि 1 मार्च 1882 से ये आपका Negotiable Instrument Act लागू हो चुका है और पूरे देश पर लागू है। तो ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी जो जनरली एग्जाम में पूछा जाता है कि Negotiable Instrument Act कब बना, कब लागू हुआ। तो 1881 में बना और 1882 यानी कि 1 मार्च को ये लागू हो गया था पूरे देश पर। दोस्तों, अगर इसको हम लोग समझना चाहें, इसके मीनिंग को, इसके अर्थ को समझना चाहें, तो negotiable instrument, negotiable instrument दो वर्ड से बना हुआ है। पहला वर्ड है निगोशिएबल और दूसरा वर्ड है इंस्ट्रूमेंट। निगोशिएबल का मतलब होता है ट्रांसफरेबल। निगोशिएबल का मतलब होता है कि जो चीज ट्रांसफर की जाए, जो एक व्यक्ति दूसरे को ट्रांसफर कर सके, अंतरण कर सके। तो निगोशिएबल मतलब ऐसा, अ, कोई भी, अ, जो है वस्तु है जिसको आप एक जगह से दूसरी जगह, अ, ट्रांसफर कर सकते हैं, एक पर्सन से दूसरे पर्सन से, दूसरे पर्सन से तीसरे पर्सन को ट्रांसफर हो सकता है, उसको हम लोग निगोशिएबल कहते हैं। तो निगोशिएबल का अर्थ हो गया ट्रांसफरेबल और इंस्ट्रूमेंट का अर्थ हो गया रिटन डॉक्यूमेंट। तो ऐसा कोई भी रिटन डॉक्यूमेंट जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन को ट्रांसफर किया जा सके, उसी को हम लोग निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। अब जरा एक एग्जांपल से समझते हैं कि मान लीजिए कि, आ, कोई चेक है और एक आदमी है जो चेक अपने बैंक के खाते का एक चेक जो है किसी दूसरे पर्सन को दे रहा है, तो वो जो चेक है वो लिख कर देगा, रिटर्न होगा उस पर, उस पर डेट होगी, उस पर अमाउंट होगा, तो वो दूसरे व्यक्ति को देगा। तो वो क्या हो गया, एक रिटर्न डॉक्यूमेंट है और ट्रांसफरेबल है, यानी कि जो मनी उस पर लिखी गई है वो एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को देने के लिए वादा किया गया है या दिया जा रहा है। तो ट्रांसफरेबल हो गया ना, अमाउंट का ट्रांसफर हुआ और किस पर हुआ, रिटर्न डॉक्यूमेंट पे। तो इसी को हम लोग निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। तो ऐसा कोई भी प्रपत्र जो लिखित हो और एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो सकता है, उसे हम लोग निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के अंतर्गत लाते हैं। दोस्तों, हम लोग essential feature of negotiable instrument के बारे में अगर हम बात करें तो बहुत ज़रूरी है Introduction में ये समझना कि क्या इसेंशियल फीचर्स हैं निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के, क्या इसेंशियल फीचर हैं। तो सबसे पहला इसेंशियल फीचर है ट्रांसफरेबिलिटी। ट्रांसफरेबिलिटी मतलब अंतरण हो सके, ऐसा कोई सामान हो, ऐसा कोई वस्तु हो जिसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर किया जा सके। तो ट्रांसफरेबिलिटी सबसे बड़ी चीज है। अब ट्रांसफरेबिलिटी आपको बताया कि रिटर्न डॉक्यूमेंट का होना है, वो बाय इंडोर्समेंट हो सकता है या बाय डिलीवरी हो सकती है। तो दो चीजें यहाँ पे दी गई हैं, ऊपर देखिए, बाय इंडोर्समेंट या बाय डिलीवरी। अब इंडोर्समेंट में क्या है कि मान लीजिए कि एक पर्सन है और वो किसी को चेक देता है, उस पर अमाउंट कर दिया, अमाउंट लिख दिया, डेट लिख दिया, साइन कर दिया और पीछे जिसको वो दे रहा है उसका नाम, उसके बैंक खाते का नाम दे रहा है, तो नाम लिखकर उसके पीछे अगर दे रहा है तो इसको कहते हैं इंडोर्स कर देना, कि मतलब वो चेक केवल और केवल वही व्यक्ति जो है उसको भजा सकता है। The name is written on the back of instrument, इसको कहते हैं बाय इंडोर्समेंट। तो किसी भी रिटर्न डॉक्यूमेंट को अगर बाय इंडोर्स दिया जा रहा है तो उसको उसके पीछे उसका नाम लिखा होना चाहिए, वो स्पेसिफिक पर्सन ही उसको जो है कर सकता है। दूसरा है बाय डिलीवरी। अब बाय डिलीवरी में क्या है, the name is not written. आपने एक चेक लिया, आप किसी को चेक देना चाहते हो, आपने अमाउंट भर दिया, साइन कर दिया और उसको दे दिया कि भाई ले जाओ, ये एक बियरर चेक है। तो डिलीवरी एक बियरर चेक होता है, उस पर जो भी पर्सन चाहे अपना नाम भर के ये अमाउंट निकाल सकता है। ठीक है, तो दो मोड हो गए ट्रांसफरेबिलिटी की, दो मोड हो गए, बाय इंडोर्समेंट या बाय डिलीवरी। दोस्तों, essential feature of negotiable instrument का जो दूसरा इंपॉर्टेंट फीचर है वो है इंडिपेंडेंट टाइटल। इंडिपेंडेंट टाइटल का मतलब क्या होता है कि भाई जब भी कोई चीजें ट्रांसफर हो रही हो तो मिनिमम दो पार्टी तो होगी, दो पार्टीज होनी जरूरी है। तो एक को हम लोग कहते हैं ट्रांसफरर और दूसरे को कहते हैं ट्रांसफरी। ट्रांसफरर कौन होता है? जो चेक दे रहा होता है, और जो चेक ले रहा होता है वो ट्रांसफरी है। यानी कि कोई भी लिखित डॉक्यूमेंट जो एक पर्सन लिख कर दे रहा है वो ट्रांसफरर हो गया, और जो प्राप्त कर रहा है वो ट्रांसफरी हो गया। दूसरी चीज क्या है कि एक transferor may be a defective title.
ट्रांसफरर डिफेक्टिव टाइटल हो सकता है। हमने मान लीजिए कि आपसे कुछ सामान लिया या कोई भी चीज ऐसे हमारे बीच में और एक दूसरे पर्सन के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, उस कॉन्ट्रैक्ट के अगेंस्ट में मैं उसको एक चेक देता हूं, चेक देता हूं तो मैं ट्रांसफरर हो गया, मेरी टाइटल डिफेक्टिव हो सकती है। हो सकता है कि मैंने गुड फेथ में भी दिया हो, मैं, मैं सही भी हूं, लेकिन मेरे पास ये, ये, ये पॉसिबिलिटी है कि मैं डिफेक्टिव हो सकता हूं। मैंने कुछ उसको ऐसा चेक दे दिया जहां मैं बैंक खाता बंद कर चुका हूं, मैंने उसे ऐसा चेक दे दिया जिसमें मैंने गलत साइन कर दिया है, मैंने ऐसा चेक दे दिया जिस इस अमाउंट का चेक दे दिया जो अमाउंट हमारे बैंक में है ही नहीं, दे दिया, तो मैं डिफेक्टिव हो सकता हूं। कौन डिफेक्टिव हो सकता है? ट्रांसफरर डिफेक्टिव हो सकता है। दूसरी बात है transferee. Effective title as a transferee has no knowledge of fraud. अब जिसको प्राप्त हो रहा है, जिसको, जिसको आप चेक दे रहे हैं, जो चेक ले रहा है, उसको क्या पता फ्रॉड के बारे में कि देने वाले ने कोई फ्रॉड किया है या नहीं किया है, देने वाला सही है या गलत है, उसको नहीं पता। वो तो चेक ले लिया, जो भी कॉन्ट्रैक्ट था उसके एवज में उसने चेक ले लिया। अब जब तक उसको लगाएगा नहीं, जब वो बैंक में जाएगा, उससे वो अमाउंट लेना चाहेगा, तब उसे पता चलेगा कि ये सही था या गलत था। अगर बैंक ने उसे पैसा दे दिया तो सही है, नहीं दिया, बैंक ने कह दिया कि नहीं इस पे तो साइन गलत है, नहीं ये तो अमाउंट बैंक में है ही नहीं, तो ये क्या हो गया? ये हो गया कि जो ट्रांसफरी है वो डिफेक्टिव नहीं हो सकता है, वो हमेशा उस फ्रॉड का भुक्तभोगी हो सकता है। ठीक है, जो फ्रॉड एक ट्रांसफरर करता है। तो इफेक्टिव टाइटल, इसको इसीलिए एक ट्रांसफरी को हम लोग इफेक्टिव टाइटल कहते हैं, जबकि ट्रांसफरर को डिफेक्टिव टाइटल कह सकते हैं मे बी। ठीक है, तो effective title has, as transferee has no knowledge of fraud, transferee के पास कोई फ्रॉड की नॉलेज नहीं है। दो फीचर के बाद तीसरा फीचर है सर्टेनिटी अबाउट अमाउंट। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि ऐसा नहीं कि आपको चेक मिल गया और उस पर कोई अमाउंट ही नहीं लिखा है। तो अमाउंट की सर्टेनिटी होनी बहुत जरूरी है। ठीक है, उस पर अमाउंट लिखा होना चाहिए कि किस अमाउंट के लिए, एक लाख के लिए, दो लाख के लिए, दस हजार के लिए, दो हजार के लिए, दस करोड़ के लिए, कितने के लिए जो है वो आपका जो कागजात है, जो चेक है वो दिया गया है, तो उस पर अमाउंट निश्चित रूप से लिखा होना चाहिए। ये भी इसेंशियल फीचर है। चौथा है holder have right to sue. अब जो चेक ले रहा है, जो उस लिखत डॉक्यूमेंट को ले रहा है, लिखत प्रपत्र को ले रहा है, उसके पास राइट होता है कि जब भी उसके साथ फ्रॉड होगा तो वो एक केस सूट कर सकता है ट्रांसफरर के ऊपर।
पांचवा पॉइंट ये कहता है it should be in writing. अब ऐसा नहीं कि आ, हमने कहा दिया कि ठीक है तुमको मैं एक लाख रुपए दे रहा हूं, तुम जाओ बैंक जाओ, मैं फोन कर देता हूं, बैंक का मैनेजर तुमको दे देगा। बैंक का मैनेजर ऐसे नहीं देगा, ठीक है। तो आप जब चेक को लिख कर देंगे उसी को होगा कि वो राइटिंग में हो गया ना, तो राइटिंग में होना चाहिए। छठा पॉइंट ये कहता है it should create a right of a person to receive money and corresponding liability of a person to pay money. अब यहां पे राइट किसका बन रहा है? ट्रांसफेरी का। ट्रांसफेरी के पास ये अधिकार आ रहा है कि जो अमाउंट उस प्रपत्र में लिखा हुआ है, उस पत्र में लिखा हुआ है, उस आ, जो आपका चेक है, उस चेक में जो अमाउंट लिखा गया है उसको लेने का अधिकार अब मुझे प्राप्त हो गया, क्योंकि जो ट्रांसफेरर था उसने अमाउंट लिखकर साइन कर कर पीछे मेरा नाम लिखा है, तो मैं उसके लिए क्या हो गया, राइट मेरे पास बन गया। किसके पास? ट्रांसफेरी के पास। और लाइबिलिटी किसकी बनी? ट्रांसफेरर की। अब चेक देने के बाद लाइबिलिटी किसकी है? ट्रांसफेरर की। उसने उसको अपनी लाइबिलिटी पूरी करनी है, वो अमाउंट जितना जितना उसने लिखा है वो अमाउंट बैंक में होना चाहिए, वो जो साइन उसने किया है वो साइन मैच होना चाहिए उसके बैंक के साइन के साथ। ये दोनों लाइबिलिटी उस जो है ट्रांसफेरर की है। कोई फ्रॉड ना करे, ये लाइबिलिटी उस ट्रांसफेरर की है। तो ये छह इसेंशियल फीचर्स थे negotiable instrument act में, जिसको हम लोगों ने यहाँ डिस्कस किया। आगे हम और लेक्चर लेकर आएंगे, उसको समझेंगे। तो Introduction के लिए इतना काफ़ी है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा तो अपने लाइक्स और कमेंट्स जरूर करिए। धन्यवाद।